नमस्कार आप देखरें विशी 24 न्यूज में हूँ आपके साथ सनी कुमार बालूमफिय अभी भी कानून का पालन नहीं कर रही है और अभी भी कही ने कहीं जो बालूखननन का मामला है वह सुनने में आ रहा है और कई जगह पर बालूखननन चल रहा है जिसके सूचनाई मिल से बालू अवैद खननन का मामला प्रकास होते रहता है प्रकासित होता है मैं आप लोगों को धन्वा देना चाहता हूं और उस पर बड़ी से बड़ी करवाई भी हो रही है आपने देखा होगा कि बड़ा से बड़ा अधिकारी हो एस्पी से लेकर करके और सिपाही तक जि यह और अकोद शम्पती फ्रात हो रही है तो अजबती भी हो रही है तो कहीं ना कहीं सरकार की मंसा साफ है जिन लोगोंने यह बालू में अवैद कारुबार से जुड़े हुए है साथ संकेत है कि आगर उनमें सुधार नहीं होगा तो प्रसासन समय समय से छपा मारी करके उनके ट्रेक्टर हो, ट्रक हो, हाइवा हो, जेसी भी हो, वो जबती करती है, फायार करती है, निलाम करने का प्रभंद कर दिया गया है और उस से कमाई हुए संपती को भी सरकार जबत क है कि करवाई के बहुत भी खनन जारी है, मुझे लगता है कि कनोंता आपने कहा और उसका जवाब भी हमने दिया है, अगर ऐसे खनन कर रहे हैं लोग जिसको आप अवैज करते हैं, तो सरकार सुथ को बढ़िकी नहीं, लगतार ठाना परभारी, एंचला अधिकारी, जिला क करवाई कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि बड़ी से बड़ी करवाई हो रहे हैं, और आपके नजर में कहीं फीर ऐसे देखने को मिलता है, तो उजागर करते रहे हैं, सरकार सुथ करवाई कर नहीं, बालु पाफियाओं में डर नहीं बैठ रहे हैं, करवाई तो हो रहे ह मुझे लगता है कि डर तो बैठा हुआ है आप कहे रहे हैं इब आरं उल्बटी करवाई हो रह excitement कि आहां प्रफ डर्फ करने सपार घर्ज अंकुष लगाई है और मुझे लगता है कि उनके अंदर यह डर्फ सब्सक्राइब करने वालु संबंदित वो शावधान हो चुके हैं अगर उनमें कहीं इस रवजी में कहीं देखने को मिलती है तो फिर जागर कीजिए और उनके उपर करवाई सरकार की अस्तस संदेश है जुलाई अगा सितंबर तीन महीने मांसुन को ध्यान में रख करके वालु फ्रन नहीं होता है लेकिन एक अक्टूबर के खन्म परारंब होगा श्यूगम तरीके से और सरकारे दर्पे आम लोगों को वालु महिया हो इसकी लिए सरकार चिंतिगा औ करते वे लोग हैं उनके उपर करिकारवाई की जा रही है और इस बार बड़े से बड़े लोग जो हैं इस पूरे मामले में नपर हैं ऐसे में जो बालु माफिया उनके अंदर डर है कि अब वह गलत तरीके से बालु खनन नहीं कर पाएंगे और भी क्या कुछ कहा आपने सा लाल के लिए इतना ही नहीं निवाड़ है